हेलो फ्रेंज गुड मॉर्णिंग कैसे हो आप सब आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आज है नौमी और आज हमें हमन करने हैं तो हम इसमें अपने गाउं में ही मौजूद हैं और हम आज आपको दिखाएंगे अपने गाउं की सुखा की लाइफ ये मारिंति हो गया है और सूर उदे हो रहा है और ये मेरे घर के बाहर चछत का व्यूद है यो एफ पले बनी हैँ गोब जे बनाए जाती है है और यह दिखेए सूर देय हो रहा है और इस समय हम अपने चछट पर हैं क्योंकि सूर का दर्शन कर रहे हैं आप सबको पता है कि सूर की रोष्चनि में से हमको प्रुटामिड डी मिलती है तो इसलिए हम सूर सुन ने में आधे गंटे च्छत पर बैढ़ते हैं और यह देखिए मेरे अंगन का व्यू है यह मनी-प्लांट का पेढ है यह मेरे मेंदे पास ही लगा है यह कि पास तो लग रहा है और यह हर्सिंगार का पूल यह मेरे घर के पाहर लगा है। खाली जमीन है और यह सुबह के टाइम है तो मैं फूल को चुन रही हूं क्योंकि यह सुबह होती ही जमीन पर गिर जाता है फिला हला हम डुबट्टा वगएरा बिच्छा देते हैं जिससे की फूल उजी पर गिरे बट आज हम नहीं बिच्छा पाये थे तो जमीन पर ही और यह जमीन बहुत ही साफ सत्री है इसलिए कोई समयसा नहीं है हम लोग उठा लेते हैं है कि यह कि हम फूल को चुन रहे हैं मुझे बहुत अच्छ रखता है फूल को फिरना और रपाट डलियत आप लोग उनों देखा ही होगा जिसमें फूल चुन कर रखते हैं कि दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसे लगा कर्मेंट के जब बताईएगा और यह है अर्वी का पता यह भी घर के बाहर ही लगा है जब भी हम लोगों को जुरूत होती है हम लोग तोड़ लेते हैं और यह देखिए महर पंकी का पेड़ है और यह देखिए घर की बाहर का व्यू देखिए अमरूत का पेड़ है और यह आउने का पेड़ है गुड़हल का और यह है शकरकंद आप जानते ही होंगे यह भी लगा है मेरे घर के बाहर कई पेड़ लगे हैं अब देखिए तो शकरकंद त्यार हो जाएगी तो हम आप लोगों के साथ सेयर जरूर करेंगे कि देखते हैं किस तरह से शकरकंद त्यार होती है देखिए कितनी बड़ी बड़ी बिंड़ी हो गई है क्योंकि यह समय लोग बिंड़ी नहीं खा रहे हैं और काफी पेड़ लगे थे बस कुछ से श्रूख गया हैं कुछ बच्चे हैं हम लोग लग लग सबजियां घर पर ही कागदी नेवू है और इस मेरस लेकिन बहुत होता है और यह घर पे मेरे लगा है घर के बाहर देखे कितना फल लगा है इसमें और यह छोटा रहता है फिर भी पक जाता है और इस करस भी बहुत मीठा होता है और यह हर्षिंगार का पेड़ देखे कितना सुन्दर लग रह हें बहुत से फूर्ट मेरे घर के बाहर लगे हैं आप लोगों नहीं मेरे बागी विडियो में देखे होंगें और हासंगार के पैड़ में पहली बार दिखा रहे हूं जाता है रात में खिलता है तो दोस्तों यह देखिए साम हो गई है और शूर्यास्ट होने वाला है और यह किदाफ रगधर लग रहा है है साम कभियो है और यह देखिए मेरा गाउं कितनी अच्छी हर्याली है किता सुंदर मौसम हो गया है कितनी पेट पहते हैं चारों तरफ खेट हैं पैट पहते हैं यह देखिए कितना अच्छ लग रहा है दोस्तों आपको यह मेरा डॉगी चुपा जोड़ा है दोस्तों आपको मेरा बीडियो किसे लगा कमेंट कर दो दताईएगा और बीडियो अच्छा लगा तो लाइच ज़रूर करती है तब मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए वाई बाय